AR rahman और उनकी वाइफ सायरा बानो के तलाक की खबर ने हर किसी को चौंका दिया है। रहमान ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक पोस्ट शेयर करके जानकारी दी है। उन्होंने मैसेज में बताया है कि उनकी 29 साल की शादी खत्म हो गई है। उम्मीद थी कि आगे तक निभाएंगे। मैसेज के आखिर में हैशटैग है ए आर सायरा ब्रेकअप। अब लोग लिख रहे हैं कि ऐसे मौके पर इस तरह के हैशटैग कौन लिखता है। AR rahman के पोस्ट पर एक फॉलोअर ने लिखा, तलाक के पोस्ट के लिए हैशटैग, साथ में सिर पीटने वाला इमोजी बनाया है। एक ने लिखा, चैट जीपीटी और हैशटैग एडमिन। वही एक ने लिखा, तो डिजिटल युग में हमारे पास ब्रेकअप या तलाक के लिए भी हैशटैग है, घोर कलयुग। वहीं एक ने लिखा, इस सिचुएशन में हैशटैग कौन बनाता है, अपने एडमिन को नौकरी से निकाल दीजिए। AR rahman ने तलाक की पोस्ट में लिखा है, हमें उम्मीद थी कि हम 30 साल पूरे कर लेंगे, लेकिन ऐसा लगता है कि सभी चीजों का एक अनदेखा अंत होता है। टूटे हुए दिलों के वजन से ऊपर वालों का सिंहासन भी कांप सकता है, फिर भी इस बिखराव में हम अर्थ की तलाश करते हैं। हालांकि टुकड़ों को फिर से अपनी जगह नहीं मिल सकती। हमारे दोस्तों, आपकी दयालुता के लिए और इस नाजुक चैप्टर से गुजरते समय हमारी निजता का सम्मान करने के लिए धन्यवाद। AR rahman और सायरा बानो ने उन्नीस सौ पंचानवे में शादी की थी। उनकी दो बेटियां खातिजा और रहीमा हैं और बेटे का नाम अमीन है। तलाक की घोषणा के बाद AR rahman के बेटे अमीन ने इंस्टाग्राम पर निजता की अपील करते हुए एक नोट साझा किया है। इन्होंने लिखा था, हम सभी से अनुरोध करते हैं कि इस समय के दौरान हमारी निजता का सम्मान करें। आपकी समझदारी के लिए धन्यवाद। इस अपडेट पर आपका क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV entertainment.